हेलो चिल्ड्रंस, इस वीडियो में हम अपने पाठ छः को कंटिन्यू रखेंगे, जिसका शीर्षक था नीलकंठ, जिसकी जो कि हमने अपनी वीडियो फर्स्ट में पेज नंबर फोर्टी थ्री तक पढ़ चुके हैं। अब अपनी इस वीडियो में हम पेज नंबर फोर्टी फोर से शुरू करेंगे। नीचे कर दाना चुगना, पानी पीना, आँखें टेढ़ी करके शब्द सुनना आदि क्रियाओं में जो सुकुमारता और सौंदर्य था, यानी कि नीचे गर्दन करके बड़े ही प्यार से पानी पीना और आँखें टेढ़ी करके शब्द सुनना दूसरे की, ऐसी क्रियाएँ थी जो कि सुकुमारता और सौंदर्यता यानी कि अलग ही उसका रूप था। उसका अनुभव देखकर भी देखकर ही किया जा सकता है, जो कि हम देख के ही अंदाज़ा लगा सकते हैं। गति का चित्रण नहीं आंका जा सकता। मोरनी का विकास मोर के समान चमत्कारिक तो नहीं हुआ, यानी कि यानी मोर ज़्यादा सुंदर था, अट्रैक्टिव था, आकर्षक था, पर उसके विपरीत मोरनी ऐसी नहीं थी। परंतु उसकी लंबी पूंछ, धूप छाई गर्दन, यानी कि धूप छाई यानी कि एक तेज और एक तरफ मतलब सफ़ेद और काला, हवा कलगी, चंचल कंकली, यानी कि जो उसके ऊपर जो मुकुट होता है सिर के ऊपर कलगी वो होती है। श्याम श्वेत, सफ़ेद और काले रंग के पंख थे, मंथर गति थी। यदि वे यदि आदि से वह भी मोर के उपयुक्त साथी होने का प्रमाण देने लगी, यानी कि उसके अंदर भी कुछ क्वालिटीज़ थी जो कि दोनों की बराबरी कही जा सकती थी। नीला ग्राब यानी कि पक्षी नील नीला ग्रीवा का अर्थ होता है गर्दन, नीली गर्दन के कारण मोर का नाम लेखिका ने नीलकंठ रखा और सदा मोर के साथ रहने वाले रहने के रहने वाली मोरनी का नाम उन्होंने राधा रखा, क्योंकि वो उसी के आसपास साथ साथ घूमती रहती थी। <clears throat> मुझे स्वयं ज्ञात नहीं कि जब कब नीलकंठ ने अपने आप को चिड़ियाघर के निवासी जीव जंतुओं का सेनापति और संरक्षक नियुक्त कर लिया। यानी कि लेखिका कह रही है पता नहीं कब ऐसा हुआ कि घर के जो पक्षी थे, जिसमें कबूतर तोते जैसे पक्षी थे, उनके खाने पीने और घूमने की सारी सुविधा थी और लेखिका ने मोर मोरनी को भी उनके साथ रख दिया और कब वो उनका सरदार बन गया इसका पता भी नहीं चला। यानी कि मोर अपने पक्षी घर का सरदार समझने लगा। अगर किसी पक्षी या जानवर को कोई भी नुकसान होता और या कुछ भी परेशानी आती तो वह हर काम में सैनिकों की तरह खड़ा रहता। कबूतर तोते जैसे पक्षी नीलकंठ के पंख पंखों से हाथ लगा लगा कर देखते मानो कोई छिप छिपाई का खेल यानी कि पकड़म पकड़ाई का खेल खेल रहा हो। मोर और मोरनी पक्षियों के साथ खुश थे, यानी कि जब वो पिंजरे में डाल दिए गए तो वो सेनापति हो गया और अन्य पशु पक्षी जो जीव जंतु थे वो भी उसके साथ खुश थे और उसके साथ हमेशा खेलते रहते थे।
एक दिन उसने अटूट स्नेह का हमें ऐसा प्रमाण, यानी कि जो उसका एक ऐसा प्रेम था उसका उन्होंने उसने प्रणाम प्रमाण दिया, यानी कि एक ऐसा उदाहरण दिया, एक ऐसा उसने हमें एक उदाहरण दिया। कभी कभी खरगोश, कबूतर आदि, यानी कि जिस पिंजरे में वो थे तो और सांप का जो खाना है वो खरगोश या कबूतर है, जो उसका आकर्षण का केंद्र है, यानी कि वो मेन जो चीज़ें खाना पसंद करता है खरगोश या कबूतर। और जिस जाली के घर में वो रहते थे वहाँ पर पानी के रास्ते के लिए एक नाली बनी हुई थी और जिसमें प्रवेश, यानी उस रास्ते से उस सांप ने प्रवेश किया, अंदर घुस गया। ऐसी ऐसी किसी स्थिति में एक सांप जाली के भीतर पहुँच गया। सब सब जीव जंतु भागकर इधर उधर छिप गए, परंतु एक छोटा सा बच्चा खरगोश का जो उसकी पकड़ में आ गया और उसका आधा पिछला है शरीर सांप ने अपने मुँह में दबा लिया और शेष आधा जो बाहर था उससे ची ची कर स्वयं स्वर की इतनी तीव्र, यानी कि उसकी जो आवाज़ थी वो इतनी तेज़ नहीं थी कि किसी को स्पष्ट सुनाई दे, यानी कि किसी को क्लियर नहीं सुनाई दे रही थी। परंतु नीलकंठ ऊपर अपने झूले पे सो रहा था, उसके कान चौकन्ने थे, यानी कि वो उस टाइम पे भी एक्टिव था और उसने उस मंद स्वर यानी धीमी आवाज़ को भी की व्यथा पहचान ली, यानी कि व्यथा यानी कि उसकी पीड़ा को पहचान लिया उसने। अब वह पूंछ पंख समेटकर सर से एक पल में नीचे आ गया। वो तुरंत उसने अपने पंखों को समेटा और नीचे आ गया और अपनी सहज चेतना से, जैसा उसका व्यवहार था, उसने समझ लिया कि सांप को फन पर चोंच मारने से खरगोश भी घायल हो सकता है, यानी कि वो इतना चालाक था, समझदार था कि यदि मैं फन पे वार करूँगा तो खरगोश के बच्चे को नुकसान होगा। और उसने सांप के फन के पास पंजों से दबाया, फिर चोंच से इतने प्रहार किए कि वह अधमरा हो गया। अधमरा यानी कि इतना घायल हो गया था कि वो कुछ करने लायक नहीं बचा था, यानी इधर इधर हिल डुल नहीं सकता था। और उसकी पकड़ ढीली पड़ते ही खरगोश का बच्चा मुँह से निकल तो आया, परंतु अधमरा सा वहीं पड़ा रहा, क्योंकि वो भी घायल हो चुका था, वो भी हिल डुल नहीं सकता था। राधा ने सहायता देने की आवश्यकता नहीं समझी। क्यों? क्योंकि उसे पता था, पूरा विश्वास था कि ये इसकी जान बचा लेगा। परंतु अपनी मंद केका यानी कि अपनी धीमी आवाज़ में उसने सबको इस घटना के लिए सचेत किया आवाज़ देकर। वहाँ माली पहुँचा, फिर सब पहुँच गए। नीलकंठ जब सांप के दो खंड कर चुका था, यानी कि दो हिस्से कर चुका था, तब शिशु खरगोश, तब उस शिशु खरगोश के पास गया, यानी कि छोटे से खरगोश के बच्चे के पास गया और रात भर उसे अपने पंखों के नीचे रख के उसकी सेवा करता है, यानी कि उसके अंदर इतना उसके अंदर दया थी और प्रेम भी था, तो उसने उसके साथ उसकी सेवा करी, उसकी देखभाल भी की। कहा गया है कि कार्तिकेय ने अपने युद्ध वाहन के लिए मयूर को क्यों चुना? शायद इसीलिए क्योंकि मोर एक साहसी होता है, निडर होता है, समझदार पक्षी होता है, इसलिए शिव कार्तिकेय है शिव का बेटा, जिसने अपने युद्ध युद्ध के वाहन यानी कि युद्ध में प्रयोग करने वाले अपने वाहन के लिए मोर को चुना था। यह उस पक्षी का रूप और स्वभाव देखकर समझा ही जा सकता है, यानी कि नीलकंठ के स्वभाव को देखकर। नीलकंठ का स्वभाव कैसा था? दया, प्रेम, निडर था, साहसी था, ठीक है ना। मयूर कला प्रिय वीर पक्षी है। कला प्रिय यानी कि उसके अंदर इतने खूबसूरत रंग है, इतना आकर्षण है उसके अंदर, उसकी कलगी यानी कि जो मुकुट है और उसके पंख हैं, उसकी आँखें हैं, वो एक कला, एक उसके अंदर सारा नेचर एक तरह से मोर के अंदर समाया हुआ है। वीर पक्षी और वीर है, हिंसक मात्र नहीं, वो हिंसक नहीं है बल्कि प्रेम करने वाला है। इससे उसे बाज और चील के आदि की श्रेणी में नहीं रखा जा सकता। मेघों की, जब मेघों की सांवली छाया में उसने अपने इंद्रधनुष के गुच्छे जैसे पंखों को, यानी कि जब आकाश में बादल छा जाते थे, इंद्रधनुष के गुच्छे यानी कि गुच्छे का अर्थ हो गया बादल के आना, उस नृत्य में एक उस टाइम वो अपने पंख फैलाता और नृत्य करने लग जाता। राधा नीलकंठ के समान नहीं नाच सकती थी, परंतु उसकी गति में भी एक छंद था, यानी कि उसकी तेजी में भी, क्योंकि उसके पंख नहीं है तो वो पंख फैला के नहीं नाच सकती थी, फिर भी वो उसके इर्द गिर्द आसपास घूमती तेजी से और अपने दोनों नृत्य करते थे। यह नहीं बताया जा सकता, परंतु अचानक एक दिन वह मेरे जाली घर के पास पहुँचते ही अपने, यानी कि जब लेखिका उस जाली घर के पास पहुँची तो उसने अपने पंख क्या करे, फैला लिए, तान कर खड़ा हो गया नृत्य की मुद्रा में, यानी कि पोजीशन लेकर के। तब से वह नृत्य मुद्रा नृत्य का क्रम बन गया, यानी कि जब भी लेखिका वहाँ आती थी वो तुरंत उस पोजीशन में खड़ा हो जाता था। प्राय मेरे साथ कोई ना कोई, यानी कि हमेशा लेखिका के साथ कोई ना कोई विदेशी या विदेशी अतिथि वहाँ आते रहते थे। नीलकंठ की मुद्रा को अपने प्रति सम्मान प्रदर्शन समझकर प्रसन्न हो उठता था, यानी कि जब वो इस पोजीशन में खड़ा होता था नाचने की स्थिति में, तो वो अपने प्रति सम्मान, सम्मान यानी कि एक इज्जत जिसको बोलते हैं, वो प्रदर्शन समझकर क्या करता था, खुश हो जाता था कि मुझे देख के सब खुश हैं। कई विदेशी महिलाओं ने उसे परफेक्ट जेंटलमैन की उपाधि भी दे डाली।
जिस नुकीली चीज़ से उसने एक विषधारी यानी जहरीले सांप को उसने खंड खंड कर दिया था, परंतु मेरी हथेली पर रखे हुए भुने हुए दानों को बड़े ही प्यार से वो उठाता और खाता था। ये देखकर मुझे हँसी आ गई और विस्मय की आश्चर्य भी होता था कि वह फलों के वृक्षों यानी कि जो फलदार पेड़ थे वो उससे अधिक आकर्षित फूलों जिस पे फूल आए, आते थे और जिस पे नए पत्ते आते थे वह वृक्ष उसे अच्छे लगते थे। बसंत में जब आम के वृक्ष सुनहरी मंजरियों से लद जाते थे, अशोक नए यानी कि जब फूलों से और नए पत्तों से ढक जाते थे, तब जालीदार घर में वह इतना अस्थिर होता था यानी इतना एक्टिव हो जाता था कि उसे बाहर छोड़ देना पड़ता था। जब तक राधा को भी मुक्त न किया जाए वह दरवाजे के बाहर ही उदास खड़ा रहता था। बच्चों, इस वीडियो में हम इस पार्ट को यहीं तक पढ़ेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम इस पार्ट को कंटिन्यू रखेंगे।